आज लगभग पूरे देश का ब्रह्मन समाप्त करके मैं घांची में हूँ और हम लोगों ने इसको प्लैन ही इसी तरह किया था कि अभियान का अंथम रांची से करेंगे जारखंट से करेंगे आप लोगों को याद होगा कि 27 जून को मैंने अपना नामांगन दाखिल किया था विपक्ष के साजहा उमिद्वार के रूप में अनेक हस्तियां उस दिन मेरे साथ थी विपक्ष की और अठाइस से ही 28 जून से ही मैं निकल गया पूरे देश के ब्रह्मन पर और वो इसलिए कि राष्ठपती का चुनाव जो होता है वो इक लौता चुनाव है हमारे हमारी सन्वेधानिक व्यवस्था का नुसार जो पूरे देश का चुनाव हैं आप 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 जानते हैं कि विधान सबागा चुनाव लोक सबागा चुनाव कोई खड़ा होता है तेक निर्वाचन छेत्र से खड़ा होता है लेकिन राष्पती को उमिद्वार खड़ा होता है तो पूरे देश से एक तरह से खड़ा होता है और इसी लिए हम लोग ने ये उचित समझा कि हम लोग जितने प्रदेश हैं वहाँ जाएं और दो कारिक्रम वहाँ पर निश्चित रूप से करें नमबर एक कि वहाँ पर जितने समर्थक विधायक हैं अन्यसाति हैं सांसद हैं उनसे मुलाकात की जाए उनसे समर्थन मांगा जाए और दूसरा कि हर जगे पत्रकार वारता दीज़ें और जहाँ जहां मैं गया वहाँ वहाँ इसी प्रोग्राम का नुसार में चला आज रांची में हम इसका समापन कर रहे हैं और मुझे खुशी है कि रांची की मीडिया इतने बड़ी संख्या में यहाँ पर उपस्थित है और मैं एक विशेश संदेश आजंत में रांची की मीडिया के माध्यम से पूरे देश को देना चाहता आप जानते हैं कि राष्ट्पती का पद सन्विधान में सरवच पद है लेकिन और हर हर पांच साल पर उसके चुनाव होते हैं इस बार का चुनाव कुछ बहुत असाधारन परिस्थिती में हो रहा है मैंने स्वयम भी कलपना नहीं की थी जब मुझे पिपक्षी दलों ने अपना साजहा उमिद्वार बनाया और मैंने स्विकार किया तो मैंने भी कलपना नहीं की थी कि यह चुनाव जो है मेरे द्रिष्टकों से एक अभियान का भुप लेगा लेकिन वही हुआ और जहां जहां मैं गया वहां पर मैंने जैसे कहा कि मीडिया के मित्रों से बादचित हुई और चारों तरफ एक संदेश जो हम देना चाहते थे वो गया ना किवर लोकल मीडिया में बलकि देश की मीडिया में कि संदेश क्या है कि संदेश यह है कि हमारी देश की स्थिती दिन प्रति दिन बज से बत्तर होती जा रही है जब हमने 29 तारीकों त्रिवांदरम से अपना कारीक्रम शुरू किया तो उस दिन मैं यह नहीं कहने कि स्थिती में था इतना कह सकता था कि प्रजातंत्र खत्रे में है लेकिन प्रजातंत्र देश में समाप्त प्राय हो रहा है यह मैं आज राची में कह सकता हूं त्रिवांदरम में 29 तारीकों नहीं कह सकता था और जब मैं कहता हूं कि समाप्त प्राय हो गया तो मेरा अभी प्राय उन सरकारी पार्लिमेंटरी आदेशों से हैं जो कल परसों की बीच में पारित हूँ है अब सब अगत हैं कि दो डेवलोप्मेंट हुआ एक तो यह हुआ कि संसद में बोलते समय कौन-कौन के से शब्द अन पार्लिमेंटरी माने जाएंगे इसकी एक सूची सर्कूलेट कर दी गए और वो कितना हास्यास्पद है वो अब भी उतने ही वाकिफ हैं जितने हम वाकिफ हैं आप वहां पर खड़े होके नहीं कर सकते हैं कि सरकार ने कम्मी है सरकार भ्रष्ट है क्योंकि यह सब अन पार्लिमेंटरी हो गया तो इसका मतलब यह हुआ कि ना केवल सत्ता पक्ष के लोग वो तो पहले से करते आही रहे हैं बलकि जो विपक्ष के संसत सदसे हैं उनसे भी यही उमीद की जाती है सरकार के द्वारा कि वो सरकार का इस्तुतिगान करेंगे, सरकार की शिकायत नहीं करेंगे, क्योंकि जहां उन्होंने सरकार की शिकायत चुरू की, तुरंत आसन से निर्देश आ जाएगा, कि आपका ये शब्द अनपारलिमेंटरी है, ये शब्द अनपारलिमेंटरी है, और माल जे कोई धारा प्रवाब बोल रहा है और हर वाक्य में आप उसको टो किये कि यह प्रमधा दूसरी बात संसत के ठीक बाहर लेकिन संस्त परीसर में आज तक यह अधिकार था राजनेतिक दलों का, यह अधिकार था संसत सदस्यों का कि वो आके बाहर विरोध करें. कई बार ऐसा हुआ कि हाउस में विरोध हुआ और हाउस में विरोध होने के बाद जब हाउस अजन हो गया, अस्थगित हो गई कारवाई, तो तुरंत विपक्च के लोग बाहर निकलते थे और पार्लिमेंट परिसर में आकर अपना विरोध दर्श कराते थे. अमात्मा गादी जी कि जो विशाल प्रतिमा उसके सामने बैठते थे, अम्वेद gingकी, जो प्रतिमा है, वहां बैठते थे, पधार मित्रों से बादचीत करते थे, अब आप ऐसा नहीं कर सकते। पार्लमेंट परिसर के भीतर किसी प्रकार का विरोध प्रसेशन आप नहीं कर सकते हैं, तो पार्लमेंट के अंदर भी नहीं बोल सकते हैं, पार्लमेंट के बाहर भी नहीं बोल सकते हैं, जो टेंपल और दिमॉक्रसी कहा जाता है, लोक्तंदर का मंदिर, देश का संसत, उस सं संस्था का यह हाल हो गया इसके पहले जो लोगशाही की संस्थाएं थी उसका एके करके किस प्रकार खरास हुआ हम सब उससे वाकिफ है उसके विस्तार में नहीं जाएंगे लेकिन आज लोगशाही का जो मंदिर है प्रजातंत्र का जो मंदिर है वो इस प्रकार खत्म हो गया तो अब हम कैसे गहें कि प्रजातंत्र इस देश में बचा हुआ है, केवल पांच साल में एक वोट डाकर डाल जाकर डाल देना, वो प्रजातंत्र नहीं है, प्रजातंत्र को हर दिन चीवित रहना पड़ता है, वो प्रजातंत्र कहा गया, जिस प्रजातंत्र को हमारे सन्विधान के निर्माताओं ने, बाबा साब अमबेदकर ड्राफ्टिंग कमिटी के चेर्मन थे, उन्होंने सन्विधान की रूप रेखा तयार की, कहा गया वो सन्विधान, कहा गया सन्विधान, कहा गया सन्विधा राष्टपती के चुनाओ की लड़ाई इस बार हो रही है वो उससे द्यापक हो गई और ये भी मैं आपसे कहना चाहूंगा कि ये लड़ाई की अंत का अंत नहीं है लड़ाई की शुरुवात देश भर में घूमकर मैंने जो एक भावना देखी है उसके आदार पर मैं आप कह रहा हूं की लोग बहुत लूग बहुत उद्वेलित हैं बहुत आहत हैं बहुत दुखी है है अपने वो व्यक्त कर सकें या नवेक्त कर सकें mाधन से वह बात आगए बढ़े या नबढ़ सकें लेकिन एक अजीब सा डर का वातावरन इस मुल्क में आज की दिन है डर का वातावरन और मैं जोर देकि इस बात को कहता हूं कि डरने वालों में एक आदमी को छोड़कर बागी सब लोग चाहिए उनके जो नंबर दो आदमी है ना जो देश के ग्रीमंत्री महुद है वो भी दरह हुए है चाभ Indians के सब मीनेस्टर से दरे हुए संसे सदद से डरे हुए है उनकी पार्टी के लोग डरें वे आम जन बिजनेस्मान डरा हुआ है और जिस तरह गिंश्यों का दूर पयोक हो रहा है बीदी, CDR, income tax कि जिस तरह उनका दुरूपयोग हो रहा है उससे आप समझ सकते हैं कि कि कितना डर कितना खौफ इस देश में पहल गया है और इसलिए मैं फिर जोर्दे के इस बात को कह रहा हूं कि सरकार के खिलाफ वही खड़ा हो सकता है जो बिल्कुल बेदाग हो और जिसमें लड़ने की हिम्मत हो पाकिस सब लोगों को ये लोग दबा देंगे चबा जाएंगे और इसलिए ये राश्पती चुनाओ बहुत ही महत्वपून हो गया है मुझे अपने सामने जो उमिद्वार खड़ी है उनके बारे में कुछ नहीं कहना है मैं केवल एक बात आपसे कहूंगा कि ये आइडेंटिटी की लड़ाई नहीं है पहचान की लड़ाई कि वो किस वर्ग से आते हैं मैं किस वर्ग से आता हूं ये उसकी लड़ाई नहीं है ये बिलकुल साफ तोर पर विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ वो लोग खड़े हैं जिसमें मैं भी अपने को शामल करता हूं जो चाहते हैं किस देश में लोक्षाही बचे इस देश का संविदान बचे और दूसी तरफ वो लोग हैं जो अमादा है उसको नष्ट करने में उसको समात करने मैं गुद्व कि ले जोड़े हैं जोड़े हैं उसको समात करने में प्रश देश को अबचर टमस थी बैटल दिस इव तर प्यशड़ जसे टूझ तर समिन्मार्स का जारेशन खड़ोजर झाला से फिर लगद सीघ टूझ झाला से लिए कर नौझ बद्टर बद्टर जसा हुट।